है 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 हलो फ्रेंड मैं रॉशन राज आप सभी क्या स्वागत करता हूं अपने यूटुब चैनल में लोग समझेंगे यह रेशनल नंबर क्या होता है और उसका प्रोपर्टीज क्या है ठीक है ना तो देखिए अभी तक हम लोग अर्रेशन नंबर के बारे पढ़श ठीक थें और रेशनल हम लोग यह देखे थे कि वैसे नंबर जिस fact की पर現在 आपτα है जहांपर रोडिटेरं villains और लोग देखिए थे ॏ तर मिनेटिग और रिपीटिंग के बेस पे ठीक है कि लो तर्मिनेट मतलब तर्मिनेटिंग भी हो या फिर नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीटिंग हो पहला मतलब यहां पर हो सकता है कि तर्मिनेटिंग हो अगर टर्मिनेटिंग के तब भी वो रेशनल ही होता था तो उसके बेस पे हम इरेशनल को भी डिफाइन करेंगे जैसे कि 7 और 8 में हम लोग पढ़ते आएं थे कि इरेशनल नंबर क्या होता अगर पुछा जाता था तो विच इस नोट रेशनल इस कॉल इरेशनल इस तरीके से डिफाइन करते थे या फिर यह कहां देते थे कि विच नोट एक्सप्रेश इन फॉर्म पीवाई क्यू ठेक है तो इस तरीके से लोग एंसर देते थे तो आज टर्मिनेटिंग या रिपीटिंग या नॉन टर्मिनेटिंग इन इसके बेस पर हम लोग देखते हैं कि इसका डिफिनेशन क्या हो और दूसरा टर्मिनेटिंग डेसिमल नौर एज और रिपीटिंग डेसिमल और अगर वो टर्मिनेटिंग नहीं है तो जाहिर सी बात है नॉन टर्मिनेटिंग होगा लगिन नॉन टर्मिनेटिंग में भी वो नॉन रिपीटिंग होगा तब जाकि उसको ही रेशनल कहेंगे नॉन टर्मिनेटिंग अगर माल लेते हैं कि 2.1111 तो यह नॉन टर्मिनेटिंग है ठीक है डॉट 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 तो यह तो नॉन टर्मिनेटिंग है बट यह रिपिटिंग है और रिपिटिंग अगर आ रहा है तो वह रेशनल नंबर का कंडिशन आता है तो रिपिट इसका प्रोपर्टी देखते हैं क्योंकि हमें एक्सरसाईज इसके बाद वाला एक मिनसी ठीक हैं बी तक हम लोग देख चुके हैं सी को सोल्व करने के लिए कुछ प्रोपर्टीज को जानना जरूरी है यहां पर दिया गया प्रोपर्टी आफ और पहला यह प्रोपर्टी है कि इस नल नंबर जो है वह कॉमुटेटिव लॉग एसोसियेटिव लॉग डिस्टिब्यूटिव लॉग यह तीनों को एडिशन और मल्टिप्लिकेशन के बेस्ट पर फॉलो करता है सटिस्पाइब करता है तो यहां पर माइंड में यह आ रहा ह कि कॉमुटेटिव लॉग क्या होताँ स्यर्टिव क्या होता और डिस्ट्रिब्यूटिव क्या होता तो देखे। अधिशन के्टेट में अगर डेखा जाए तो इन केस्यूंटेटिव क्या कहता ہے JOHN qs बीजेक्वल डो बीपलस तो यह जो कंडिशन है यह इरेसनल नंबर साटीस्फाइब करता है यह किसको रेप्रेजेंट करना कॉमूटेटीव को ठीक है दूसरा associative, तो associative क्या होता है, a plus b, यह यह दोनों को bracket में कर दिया, मतलब कि firstly we can add a plus b and then after the resultant of a plus b is added to c, ठीक है, और यह किसके equal होगा, a plus b plus c के, इसी को हम लोगों कहते है, associative, ठीक है, और तीसरा जो है हमारा distributed, distributed भी बड़ा easy ही है, ठीक है, वो भी कुछ इसी प्रकार से है, लेकिन वो अगर multiplication के form में चला जाए, तो वो थोड़ा changes आ जाता है, ठीक है, multiplication के form में अगर आ जाए, जैसे a into a b plus c अगर है, b plus c रहे, तो यह आ जाएगा a into b plus a into c, यह distributed वो property है, देखिए एक closer property भी होता है, और closer property क्या कहता है, कि अगर ठीक है, अगर दो irrational number है, हलाकि वहाँ यहाँ पे satisfy नहीं करेगा, ठीक है, real number के condition में वो satisfy करेगा, लेकिन थोड़ा समझते है, irrational number पे क्यों नहीं satisfy करता है, तो closer property क्या कहता है, कि दो irrational number है, ठीक है, और वो दोनो irrational number पे, कोई भी operation लगाने पर, वो irrational ही आए, अगर ऐसा हो, तो वो closer property होगा, मतलब कि दो अगर हमाले delete, A and B, A and B are two, irrational number, irrational number, ठीक है, यह दो irrational number है, तो अगर A plus B, B, मतलब A plus B अगर कर रहे हैं, तो जो answer हमारा आरा, वो भी अगर irrational number है, तो वो closer property को satisfy करेगा, या फिर मैं एक simple सा example देता हूँ, कि, दो whole number ले लिजे, 2 plus 3, दो whole number है, तो 2 लिए और दूसरा 3, और उन दोनों पर plus operation, या फिर addition operation apply किये, तो result हमारा 5 आया, और जो 5 आया, वो भी एक whole number ही है, तो यहाँ पर whole number के condition में, whole number के condition में, addition property, closer property को satisfy कर रहा है, ठीक है, I think आपको यह समझा आया होगा, अब उसके बाद जो हमारा second property है, वो कह रहा है, some of 2 irrational number need not be an irrational, मतलब कि, अगर 2 irrational number को आप add करें, तो यह जरूरी नहीं, कि जो हमारा result आएगा, वो भी irrational हो, ठीक है, जैसे कि example अगर हम ले लें, example ले लें, तो 2 प्लस root 3, यह एक irrational है, ठीक है, और दूसरा हम ले रहे है, 2 minus root 3, ठीक है, यह भी एक irrational है, और दोनों को हम अगर add कर दें, तो हमारा आएगा 2 plus root 3 plus 2 minus root 3, यह दोनों cancel हो जाएगा, हमारा answer आ रहा, 4, मतलब कि 2 irrational number को add किया जाए, तो ऐसा नहीं कि वो rational या irrational आएगा, कुछ भी आ सकता है, ठीक है, यहाँ पर दिया हुगा है कि when some of 2 irrational number need not be an irrational, मतलब ऐसा नहीं है कि 2 को अगर irrational को अगर add करते हैं, तो उसका resultant भी irrational आए, वो rational भी आ सकता है, उसी तहीं कि से difference में भी, मतलब कि अगर subtraction हो, तो in that condition also it not be a irrational, वहाँ पर भी rational आ सकता है, जासे यहाँ पर भी एक example ले लेते हैं, यहाँ पर माल लेते हैं कि 7 plus root 3 and मतलब एक यह हो गया हमारा irrational और दूसरा हो गया 3 plus root 3 और इसमें से इसको अगर हम subtract करें, इसमें से इसको subtract करें, तो क्या जाएगा, यह दोनों irrational है, ठीक है, यह दोनों irrational है, तो 7 plus root 3 minus 3 and then after it become minus plus, minus plus minus root 3, यह दोनों फिर से cancel हो जा रहा है, हमारा फिर से answer 4 आ रहा है, मतलब कि in that condition also we get rational number, ठीक है, तो यहाँ पर भी rational number मिल जा रहा है, और product की case में भी वही condition है, कि आसा नहीं कि अगर 2 irrational का product कर रहे हैं, तो वो irrational ही आए, वो rational भी आ सकता है, जैसे कि अगर हम example लें, जैसे कि example लें, तो root 3 अगर हम ले लेते हैं, ठीक है, और दूसरा भी root 3 ले रहे हैं, तो यहाँ पर दोनों क्या है, irrational है, लेकिन इसका अगर अगर product करेंगे, तो root 9 need means 3, और 3 क्या है, rational number है, तो यह I think आपको समझाया होगा, अब देखिए, यहाँ पर थोड़ा सा और हम लोग यह पहला property देखें, दूसरा देखें, तीसरा देखते हैं, ठीक हैं, तीसरा property क्या कहता है, कि तीसरा में भी जैसे कि अभी first, second and third, second वाले में देखे थे, उसी तरीके से तीसरा में क्या है, कि sum of rational and irrational, अगर पहला हम condition देखें, कि sum of rational, एक तो पहला वहाँ पे क्या था, वहाँ पे दोनों rational था, या दोनों irrational था, sorry, यह जो second number में था, वह वहाँ पर दोनों number irrational था, और irrational की case में क्या result आएगा, वो चीज़ देखें, अब तीसरा में एक rational और दूसरा क्या होगा, irrational, sum of rational number and irrational, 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 is irrational, ठीक है, अगर rational और irrational का addition हो, तो वो क्या होगा, irrational होगा, ठीक है, simple सा आप यह देखिए, जैसे इस तरीके से हम लिख सकते हैं, rational number plus irrational number is equal to irrational number, ठीक है, एक example भी देख लेते हैं, माल लेते हैं, यह two rational number है, और root three irrational number है, तो हमारा result आ रहा है, two plus root three, तो यह भी क्या होगा, irrational होगा, ठीक है न, अब देखिए, यह कैसे आपके, यह भी सोच रहे होगे, कि सर यह कैसे आएगा, तो देखिए, two तो आपको पता है, लेकिन इसका value फिर one point seven three two के आगे फिर बढ़ते चले जाईए, और उसको अगर add यहाँ पर कीजेगा, two के साथ, तो वो कैसा number आएगा, वो एक repeating decimal आएगा, और repeating decimal, repeating number आएगा, तो चाहिर सी बात है, वो irrational ही कहलाएगा, अब देखिए, दूसरा condition इसी के जैसा है, चेक है, यह इसका, तो rational और, rational number और irrational number का difference, difference of rational and irrational are irrational, ठेक है, उसके बाद तीसरा जो है, वो product है, चेक है, तो product rational और irrational का, product of rational and irrational, मतलब यह sum हो, difference हो, product हो, या फिर divide हो, तो यह चारो केस में rational और irrational होगा, तो answer हमारा irrational ही आएगा, ठेक है, product of rational number and irrational, और irrational, और irrational, ठेक है, एड़ फोर्थ वन इस कोसेंट आफ, rational and irrational, मतलब कि divide के केस में जो हमारा result आएगा, उसी को कोसेंट कहते हैं, तो जो result आएगा, वो भी हमारा क्या होगा, वो भी irrational ही होगा, ठेक है, irrational और irrational, ठेक है, I think आपको यह समझाया होगा, चलिए एक point और देखते हैं, कि अगर कोई दो number हमारे पास दिया रहे, ठेक है, A and B, और हमसे यह बोले, कि उन दोनों के बीच का rational number find कीजिए, ठेक है ना, between number find करने के लिए, अगर बोला जाएं, तो कैसे करेंगे, E rational बोला जाएं, तब कैसे करेंगे, लेट, ठेक है, मैं यहाँ पर माल लेता हूँ, लेट A and B, A and B, R to number, R to number, ठेक है, और अगर यहाँ पर हमें यह बोला जाएगी, rational number find कर यह, rational number between A and B, ठेक है, rational number between A and B, A and B के बीच का rational number अगर find करना है, तो क्या करेंगे, A plus B by 2, ठेक है, और अगर E rational find out करना हूँ, E rational number find out करना हूँ, number between यहाँ होगा, between A and B, तो अगर यह रहें, तो root under A into B कर देंगे, ठेक है, अब दिखें, एक example ले रहे हैं, let 2 and 3 be a number, ठेक है, हम 2 और 3 को be a required number लिख लेंगे, be a required number, मैं समझाने के लिए यह ले रहा हूँ, ठेक है, example, तो अगर इन दोनों के बीच का number अगर पूछें, तो rational number पूछ रहा है, ठेक है, rational अगर निकालना हो, तो 2 plus 3 by 2, it means 5 by 2, it becomes 2 by 5, और अगर e-rational पूछ रहा है, ठेक है, e-rational पूछ रहा है, तो कुछ नहीं करना है, directly, root under 2 into 3 is equal to root 6, तो देखें, root 6 का value जो आएगा, वो 2 से बढ़ा आएगा, और 3 से क्या आएगा, छोटा, क्योंकि root 4 का value 2 होता, root 9 का value कितना होता है, root 9 का value 3 होता है, तो इन दोनों के बीच में यह root 4 और root 9 के बीच में root 6 है, मतलब कि जो answer आएगा, वो between 2 and 3 आएगा, ठीक है, I think आपको यह समझाया होगा, चलिए, अब हम लोग exercise की और बढ़ेंगे next video में, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and subscribe करना ना भूले, thank you, जैहिंद,